हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। तो आज के इस क्लास में बच्चों इंटीग्रेशन का एक लास्ट टॉपिक है हमारा, जिसमें हम Aplications of Integrals कर रहे हैं। तो इसमें हम यहाँ पर आप समझते हैं कि Consumer Surplus और Producer Surplus क्या होता है, ये इसको किस तरीके से आप डिफाइन कर सकते हैं। तो इसको समझने के लिए पहले हम कुछ और चीज़ें समझेंगे। यहाँ पर हम demand curve, supply curve, equilibrium point, ये सब समझने की कोशिश करते हैं। इनको समझने के बाद फिर हम चलेंगे Consumer Surplus क्या होता है और Producer Surplus क्या होता है। और साथ ही एक चीज़ कहना चाहूँगा कि अगर आपको चैनल का कंटेंट पसंद आ रहा है तो चैनल को जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हैं उतना ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि applied maths का कंटेंट बहुत कम अवेलेबल है। आपको ये कंटेंट मिल रहा है, आपको देखने का मौका मिल रहा है, तो आपके फ्रेंड्स को या जो नीडी हैं उनको भी ये देखने का मौका ज़रूर मिले। तो जितना ज़्यादा हो सकता है चैनल को आप शेयर करें, वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रखें। बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाला कंटेंट भी आपको कंटिन्यूसली मिलता रहे। अगर आपको लगता है कि हाँ कुछ इंप्रूवमेंट करनी है हमें, कुछ कंटेंट में अभी भी कमी लग रही है आपको, तो वो भी आप मुझे शेयर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपके हर एक सजेशन का welcome है, कोशिश करेंगे आपके अच्छे सजेशन को हम इम्प्लीमेंट भी कर सकें। तो देखिए यहाँ पर अब सबसे पहले हम बात करते हैं लॉ ऑफ डिमांड की। अब लॉ ऑफ डिमांड की अगर हम बात करें तो ये समझाने की ज़रूरत है नहीं, वैसे क्रिस्टल क्लियर है कि भाई अगर आप किसी चीज़ की प्राइस अगर ज़्यादा कर दोगे, कोई भी चीज़ है अगर उसकी प्राइस आप ज़्यादा कर दोगे, अगर कोई एक्सेप्शनल केस है तो बात अलग है, ठीक है। अब जैसे कोविड का टाइम चल रहा था तो उसमें कई चीज़ों की जो कीमत थी वो बहुत, ऑक्सीजन सिलेंडर इतने महंगे महंगे मिल रहे थे, लेकिन फिर भी लोग खरीद रहे थे, नेसेसिटी थी भाई, ज़रूरत थी, जान बचाने है, वो एक अलग केस है। लेकिन अगर नॉर्मल मार्केट की हम बात करें, अगर आप किसी चीज़ की जो प्राइस है आप वो बहुत ज़्यादा रख दोगे तो उसकी जो डिमांड है वो कम हो जाएगी, ठीक है। तो डिमांड कर्व का मतलब क्या है, यही चीज़ बताता है आपको, the higher the price the lower the quantity demanded. यानी प्राइस जो है अगर किसी चीज़ का ज़्यादा होगा तो उसकी डिमांड कम होगी, and lower the price the higher the quantity demanded, और अगर उसका प्राइस कम होगा तो उसकी जो डिमांड होगी वो ज़्यादा होगी। तो अगर हम इस सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर एक डिमांड कर्व का ग्राफ बनाएं तो ये हमारे पास जो एक्सिस है, एक्स एक्सिस, उसको ले रहे हैं हम क्वांटिटी के लिए, और जो वाई एक्सिस है वो है प्राइस का। अब देख लो यहाँ पर अगर हम यहाँ पर बात करें, इस पॉइंट पर आपका जो प्राइस है वो ज़्यादा हाई है, प्राइस हाई है मतलब यहाँ पर डिमांड कम हो रही है। जैसे जैसे आपका जो प्राइस है वो नीचे की तरफ आ रहा है, जैसे जैसे प्राइस हमारा नीचे की तरफ आ रहा है, वैसे वैसे हमारी जो एक्स की वैल्यू है वो बढ़ती जा रही है, ठीक है। तो जितना ज़्यादा प्राइस उसका कम होगा उसी हिसाब से अगर क्वांटिटी की जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। अगर हम जैसे मान लो नॉर्मल घर की बात करें, अगर दालें बहुत महंगी हो रही हैं, वही आजकल खरीद के लानी पड़ती हैं, तो दालें बहुत महंगी हो रही है, तो दाल अगर बहुत ज़्यादा महंगी हो जाएगी तो उस दाल की डिमांड जो है वो कम हो जाएगी, क्योंकि पॉकेट सबको अपनी देखनी होती है। लेकिन अगर वही दाल थोड़ा सा सस्ती हो जाए, पॉकेट के हिसाब से आ जाए, तो क्या हो गया, उस दाल की जो डिमांड है वो बढ़ जाएगी। तो इस चीज़ को हम बोलते हैं यहाँ पर लॉ ऑफ डिमांड। अब बात आती है law of supply. Law of supply क्या कहता है? As the price of product increases, suppliers will try to supply more goods to maximise their profit. अगर किसी चीज़ की जो प्राइस है अचानक से वो बढ़ जाता है, किसी भी वजह से बढ़ जाता है, जैसे मान लो कोविड के टाइम में अगर हम बात करें तो हर एक चीज़ का जो प्राइस बढ़ रहा था, जैसे ऑक्सीमीटर है, नॉर्मल घर में ज़रूरत पड़ गई थी ऑक्सीमीटर की कि सबके घर में जैसे थर्मामीटर होता है वैसे ऑक्सीमीटर घर में होना ज़रूरी हो गया था। तो ऑक्सीमीटर की डिमांड बढ़ गई, डिमांड बढ़ गई, उसका प्राइस भी बढ़ा। प्राइस बढ़ने से क्या हुआ कि सप्लायर्स ने कोशिश करी कि जितना मार्केट में ज़्यादा से ज़्यादा वो प्रोडक्ट अपना डाल सके वो डाल दे, क्योंकि जितना ज़्यादा वो प्रोडक्ट डालेंगे, क्योंकि उस समय उसका प्राइस जो है वो ज़्यादा है, उतना ही ज़्यादा उनको उस समय पर प्रॉफिट हो जाएगा। तो लॉ ऑफ सप्लाई क्या कहती है कि जैसे प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ता है तो सप्लाईज क्या करती है, वो ट्राई करती है कि ज़्यादा से ज़्यादा सामान मार्केट में वो डाल सके ताकि उनको मैक्सिमाइज प्रॉफिट मिल सके, मैक्सिमम प्रॉफिट उनको मिल सके। तो ये हो गया हमारा law of supply. Equilibrium point. Equilibrium point क्या होता है कि the intersection of demand curve and supply curve is known as the equilibrium point. जहां पर जो डिमांड कर्व और सप्लाई कर्व जहां पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, जैसे यहाँ पर इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो इस पॉइंट को हम बोलते हैं इक्विलिब्रियम पॉइंट। इसका मतलब क्या होता है कि it is the point where the quantity demanded is equal to the quantity supplied, यानी जितनी मार्केट में उसकी डिमांड है उसी हिसाब से उसकी जो सप्लाई है, मतलब ना ज़्यादा ना कम है, ठीक है, जितनी मार्केट में डिमांड है उसी हिसाब से उस प्रोडक्ट की जो है सप्लाई की जा रही है। तो वो पॉइंट जो होता है उसको हम बोलते हैं इक्विलिब्रियम पॉइंट। तो I think ये तीनों चीज़ों आप समझ में आ गई होंगी। अब हम बात करते हैं आगे Consumer Surplus और Producer Surplus, ये क्या होता है और ये कैसे डिसाइड होता है कि कहाँ पर कंज्यूमर को सरप्लस मिल रहा है। Consumer Surplus का मतलब है कि कंज्यूमर को प्रॉफिट क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। प्रोड्यूसर सरप्लस मतलब प्रोड्यूसर कहाँ पर प्रॉफिट में हो रहा है। तो इन दोनों चीज़ों के बारे में डिस्कस करते हैं। तो बच्चों समझते हैं Consumer Surplus क्या होता है, प्रोड्यूसर सरप्लस क्या होता है। कि मान लो सपोज एक सिचुएशन है, जैसे अभी कोविड की सिचुएशन चली हुई है तो थिएटर सारे बंद है, मूवी आप देख नहीं पा रहे हो, घर पे देखते हो जो भी देखते हो। अब मान लो थिएटर्स खुलते हैं, थिएटर्स आपको वेट है बड़ी टाइम से थिएटर खुलने का, मान लो कोई मूवी है ऐसी आने वाली जिसका आपको बहुत काफ़ी समय से इंतज़ार है या उसका एक्टर या एक्ट्रेस आपको पसंद है और आप चाहते हैं कि वो मूवी जैसे मैं आऊँ उसको देखूँ, चाहे उसके लिए मुझे 500 तक की टिकट भी लेनी पड़े या 1000 तक की टिकट भी लेनी। मान लो सपोज हम मान लेते हैं कि आपके दिमाग में एक माइंड सेट है कि जैसे थिएटर्स खुलेंगे तो मुझे चाहे 1000 रुपये तक की टिकट लेनी पड़े, मेरे को वो फिल्म देखनी ही देखनी है, ठीक। अब जैसे थिएटर खुलते हैं, थिएटर खुलने के बाद आपको जो जिस चीज़ के लिए आप सेट थे, आप मेंटली सेट थे कि भाई मेरे को 1000 रुपये इसको देखने के लिए पे करने हैं, आपको उसकी टिकट मिल जाती है 700 में।
अब ये 700 में टिकट मिल गई आपको, आपने टिकट देख ली, यानी आप उसके लिए कितने हज़ार रुपए तक देने को तैयार थे, लेकिन आपको 700 रुपये में वो चीज़ मिल गई है। तो यहाँ पर आपको क्या हो रहा है, और 700 रुपये के हिसाब से आपको लगता है कि जो आपका जो कंटेंट आपने देखा है, जो मूवी देखी है, वो उसकी मतलब वर्दी भी है, वो उसके लायक भी है, जो 700 रुपये आपने पे करे हैं उसके वो लायक भी है। तो यहाँ पर आपको क्या हो रहा है, आप देना चाहते थे 1000 रुपये तक, लेकिन आपने दिए 700 रुपये, तो वो जो 300 रुपये था वो 300 रुपये क्या हो गया, वो आपका एक तरह से फ़ायदा हो गया। यानी वो टिकट अगर आपको 1000 रुपये में भी मिलती तो भी आप उसको लेते और उस फिल्म को देखते, लेकिन आपको 700 में मिल गई, भाई फ़ायदा हो गया। तो फ़ायदा कितना हो गया आपको, 300 रुपये का फ़ायदा हो गया, पार्टी शार्टी आप कर सकते हो। तो यहाँ जो 300 रुपये आपको मिल रहा है वो क्या हो गया, आपका सरप्लस हो गया, कंज्यूमर का फ़ायदा हो गया, कंज्यूमर का सरप्लस हो गया। ठीक है, तो अब यहाँ पर इस ग्राफ की हेल्प से समझते हैं कि भाई Consumer Surplus क्या है। आपने जो वहाँ पर टिकट खरीदी, आपने टिकट खरीद ली मान लो इस प्राइस पर, आप उसका जो प्राइस है यहाँ से जो आपने 700 रुपये खरीदा था, आप कहते हो कि भाई 700 से 800 होती, 900 होती, 1000 होती, मैं प्राइस देने को तैयार हूँ। तो ये वाला जो पार्ट है, आपने यहाँ मान लो 1000 रुपये इसकी मैक्सिमम लिमिट थी, आपने सोचा था भाई 1000 रुपये तक मैं दे सकता हूँ, तो ये आपकी मैक्सिमम लिमिट होगी और आपने जो प्राइस खरीदा वो कितना 700 था। तो ये वाला जो पार्ट है आपका ये कितना हो गया, ये आपका सरप्लस आ गया ना। तो इतना क्या है आपको यहाँ पर इस कर्व के हिसाब से अगर हम देखें तो आपको प्रॉफिट हो रहा है। तो ये जो पार्ट होता है इस डिमांड कर्व सप्लाई कर्व में, इसको हम बोलते हैं Consumer Surplus. कौन सा होता है, Consumer Surplus. अब ये हमें फाइंड करना है यूजिंग इंटीग्रेशन। तो इंटीग्रेशन में ऑलरेडी आप कर्व का एरिया कैसे निकालते हैं ये आप फाइंड कर चुके हैं। तो अगर मेरे को ये वाला एरिया फाइंड करना है तो मेरे को करना क्या पड़ेगा, मेरे को यहाँ से लेकर और मेरे को यहाँ तक ये वाला जो एरिया है इसको मेरे को निकालना पड़ेगा। इसमें से जो ये वाला पार्ट है इसका एरिया मेरे को क्या करना पड़ेगा, माइनस। अब जब इस कर्व का एरिया निकालते हैं तो ये कर्व किसका कर्व शो हो रहा है, ये डिमांड कर्व का। तो मैंने डिमांड कर्व का एरिया निकाला, लिमिट मेरी क्या हो गई 0 से लेकर x0 तक। तो ये लिमिट होगी मेरी 0 से लेकर x0 तक, ठीक। उसमें से मैंने क्या माइनस करना है, ये वाला पार्ट माइनस करना है। ये आपका एक रेक्टेंगल शेप में बन रहा है, तो आपके इसका रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू में ब्रेड्थ। तो ये पॉइंट अगर x0 है तो ये जो लेंथ हो गई ये x0 हो गई, और ये वाली जो ब्रेड्थ है ये होगी आपकी p0। तो x0 into में p0, यानी जो उसका प्राइस है और जो यहाँ पर डिमांड है, क्वांटिटी है, उन दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन होगा उसको आपको यहाँ से इस कर्व में से, इस कर्व का जो एरिया निकाला था हमने, जब इस कर्व का एरिया निकाला था तो ये पूरा कर्व का एरिया निकल गया ना, एक्स एक्सिस तक पूरा नीचे तक निकलता है ना एरिया। लास्ट क्लास में भी हमने डिस्कस किया था जिसमें हमने कर्व के एरिया निकाले थे। तो इसमें से अगर आप ये वाला एरिया माइनस कर दोगे तो आपका निकल जाएगा Consumer Surplus.
तो हमेशा Consumer Surplus जब भी आप निकालोगे तो डिमांड कर्व में से आपको जो इक्विलिब्रियम पॉइंट तक का एरिया है उसको आपको माइनस कर देना है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं प्रोड्यूसर सरप्लस, अब प्रोड्यूसर सरप्लस आपको उसके एग्जाम्पल के लिए हम समझ सकते हैं कि मान लो मार्केट में एक फ़ोन लॉन्च होता है, कंपनी उसका जो प्राइस है वो कंपनी उसका प्राइस तय करती है कि मान लो मेरे को भाई 20,000 में ये सेल करना मार्केट में, लेकिन साथ ही वो एक ऑफर निकालती है कि भैया जो कंज्यूमर जो है ना वो 25,000 देंगे, सबसे पहले ये फ़ोन जो है उसके पास पहुंचेगा। अब बहुत से लोग होते हैं फ़ोन के लिए बड़े क्रेज़ी होते हैं, जैसे जैसे नया हैंडसेट आता है वही फटाफट अपना बुक करना है और लेना ही लेना है। अब वो लोग क्या करते हैं, तो वो वेट तो करेंगे नहीं कि भाई बाद में जो फ़ोन जब आएगा मार्केट में, नॉर्मल मार्केट में, तब मेरे को फ़ोन लेना, मेरे को तो अभी फ़ोन लेना है। तो वो जो 5,000 रुपीज़ क्या करेंगे, कंपनी चाह रही थी कि भाई मैं 20,000 में इसको नॉर्मल मार्केट में बेचूंगी, लेकिन उसको उसी फ़ोन के 25,000 मिलते हैं। तो ये जो 5,000 रुपये का क्या हो गया, प्रोड्यूसर का सरप्लस हो गया। तो प्रोड्यूसर सरप्लस क्या मतलब हुआ, it is the gain made by producer when they sell an item in the market at a higher price rather than the price they would have been willing to sell it. मतलब जितने में वो प्राइस में बेचना चाहते थे उससे ज़्यादा प्राइस उनको मार्केट से मिल रहा है, ठीक है। अब वो जो ज़्यादा जो प्राइस मिल रहा है वो क्या बनेगा आपका प्रोड्यूसर सरप्लस। अगर हम इस कर्व के हिसाब से देखें तो प्रोड्यूसर सरप्लस आपका क्या बनेगा, देखिए कंपनी जो है ये सप्लाई कर्व है, कंपनी की जो प्राइस है वो ये प्राइस ऐसे बढ़ती जा रही है, प्राइस ऐसे ऊपर की तरफ बढ़ती जा रही है, क्वांटिटी बढ़ती जा रही है, तो ये इक्विलिब्रियम पॉइंट हो गया। कंपनी चाहती है इक्विलिब्रियम पॉइंट तक उसको मिलेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से लेकर अगर हम प्रोड्यूसर का सरप्लस निकालें तो क्या बनेगा, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है ये क्या बन जाएगा, प्रोड्यूसर का सरप्लस हो जाएगा। इसको हम बोलेंगे यहाँ पर PS, यानी इतना प्रॉफिट में होगा अगर कंपनी की जो प्राइस है, जो मार्केट जो उसने प्रोडक्ट लॉन्च किया है वो उसका प्राइस वो चाहती है कि भाई मेरे को इतना मिल जाए, चाहे प्राइस इतना मिल जाए, चाहे इतना मिल जाए, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, वो तैयार है, लेकिन उसे इतना मिल जाता है। अब इतना मिल जाता है तो भाई अगर ये वाला जो पार्ट है ये इसका सरप्लस हो गया। अब ये सरप्लस हो गया तो इसको निकालने के लिए क्या करना है, इसको भी इंटीग्रेशन की हेल्प से निकालना है। इसमें क्या करेंगे आप, पहले इस रेक्टेंगल का एरिया निकालेंगे, इस रेक्टेंगल में से ये जो सप्लाई कर्व है इसका एरिया आप माइनस करेंगे, इसका एरिया ये वाला पार्ट माइनस कर देंगे, तो लिमिट यहाँ पर भी 0 to x not ही रहेगी। सप्लाई कर्व का जो भी फंक्शन दे रखा होगा वो हम यहाँ पर ले लेंगे, with respect to x integrate कर देंगे और x naught P naught ये आपके पास इस रेक्टेंगल का एरिया आ जाएगा। इस तरह से आपका प्रोड्यूसर सरप्लस आप निकाल सकेंगे। तो दो ही चीज़ हमें यहाँ पर निकालनी है, एक Consumer Surplus निकालना है, एक प्रोड्यूसर सरप्लस निकालना है। तीसरी चीज़ इक्विलिब्रियम पॉइंट है, जहाँ पर डिमांड कर्व और सप्लाई कर्व दोनों की वैल्यू सेम हो जाती है, तो उसको हम बोलते हैं कि ये पॉइंट इक्विलिब्रियम पॉइंट है।
तो बस ये सारा कंसेप्ट था। अब इसके हिसाब से कुछ क्वेश्चंस हम यहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे, फिर नेक्स्ट वीडियो में इसकी एक्सरसाइज कराऊंगा आपको। तब तक ये कंसेप्ट समझ के आज जो हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे उनको समझ के आपको एक्सरसाइज को फिनिश करने की कोशिश करनी है। फिर नेक्स्ट वीडियो में जिसमें एक्सरसाइज होगी उससे आपको मैच करने हैं अपने आंसर। मैच करोगे, सही आंसर दोगे तो वेल डन, और अगर आंसर सही नहीं दोगे तो दोबारा एक बार वीडियो देख लेना, दोबारा समझ लेना, फिर दोबारा ट्राई करना। तो बच्चों अब इनके कुछ क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस कर लेते हैं। जो एग्जांपल्स आपकी बुक में दे रखे हैं, 3-4 एग्जांपल्स हैं, उनको यहाँ पर समझ लेते हैं ताकि आप समझ पाएँ कि भाई किस तरह से आप Consumer Surplus या Producer Surplus फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप क्वेश्चन देख रहे हैं कि डिमांड फंक्शन आपको दे रखा है p equals to में 35 minus p equals to 35 minus 2x minus x square, ये डिमांड फंक्शन दिया है। फाइंड the consumer surplus यानी CS आपको निकालना है at equilibrium price P naught equals to 20। अगर इक्विलिब्रियम प्राइस आपको 20 दे रखा है तो उस पॉइंट पर आपको Consumer Surplus फाइंड करना है। अब जब आपको पी not दे रखा है तो आपको एक्स not की वैल्यू निकाल लेनी चाहिए। अब एक्स not की वैल्यू आप कैसे निकालोगे, ये जो फंक्शन आपको दे रखा है इसमें पी की जगह आप 20 पुट करो और एक्स की जगह आप एक्स not put करो, तो ये आपके पास एक फंक्शन बन गया। यहाँ से आपको एक्स not की वैल्यू फाइंड करनी है। अब इन दोनों टर्म्स को आप इस साइड लेकर आओगे तो पॉजिटिव हो जाएगी, एक्स not plus में 2x not, और इसको लाके यहाँ पर माइनस करोगे तो हो जाएगा -15 is equals to 0। इसके फैक्टर कर लो, जैसे आप स्प्लिटिंग मिडिल टर्म करते हो तो एक 5 हो जाएगा, एक 3 हो जाएगा, तो x naught minus plus 5 और एक्स not minus 3। तो यहाँ से एक्स not की वैल्यू आई है आपके पास -5, यहाँ से एक्स not की वैल्यू आ गई 3। तो अब x क्या यहाँ पर कमोडिटी होती है, क्वांटिटी होती है, तो क्वांटिटी जो आपकी वो नेगेटिव कभी नहीं होनी चाहिए। तो x naught equals to -5, इसको आप कर दोगे कैंसिल, तो आपके पास एक्स not आ गया 3। अब Consumer Surplus हम निकालेंगे तो Consumer Surplus निकालने का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है हमारे पास, Consumer Surplus का फार्मूला होता है integral of 0 to x naught, और यहाँ पर आ जाता है आपके पास डिमांड फंक्शन। डिमांड फंक्शन आ गया आपके पास dx, और माइनस करेंगे आप इसमें एक्स not P not को। तो यहाँ पर जो लिमिट है आपकी, क्यों एक्स not की वैल्यू आपके पास 3 आ गई है तो ये 0 to 3 आ गया, और जो डिमांड फंक्शन है आपके पास ये आ गया 35 minus 2x minus x square, इसको आप इंटीग्रेट करेंगे माइनस एक्स not, x naught की वैल्यू 3 है, पी not की वैल्यू दे रखी थी आपको 20। सिंप्लीफाई करो, यहाँ से इसका इंटीग्रेशन करेंगे 35x minus 2x square by 2 minus x cube upon में 3 डिवाइडेड बाय 0 to 3, यहाँ पर आ गया 60। अब 3 को आप यहाँ पर पुट करोगे, 35 इंटू में 3 करेंगे तो ये आ जाएगा 3 5 ज़ा 15, 3 3 ज़ा 9 और 1 10। इससे तो ये कैंसिल हो जाएगा, 3 का स्क्वायर करेंगे आप 9 आ गया, और यहाँ पर 3 का क्यूब करेंगे 27 अपॉन में 3, ज़ीरो को अगर आप यहाँ पुट करोगे तो ये सब कुछ ज़ीरो ही हो जाना है, तो उसको रहने दो। अब इससे ये हो गया कैंसिल। अब ये आ गया 105। जो नेगेटिव नेगेटिव और नेगेटिव टर्म है इन सबको इकट्ठा कर लो, 9 9 18, 18 और 60 को ऐड करोगे तो आ जाएगा -78। तो 15 माइनस 8 7 और 9 माइनस 7 2, तो आपका आंसर जो है वो 27 आ गया, यानी Consumer Surplus कितना होगा, 27 के बराबर होगा। अब इसी तरीके से आप जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको देखो, वहाँ पर क्या कहता है, demand function for the commodity is P equals to में 20, चश्मा लगा लूँ, P equals to 20 into में P equals to, ये आपको दिया हुआ यहाँ पर डिमांड फंक्शन 20 इंटू में e raise to power minus x upon में 10। ठीक है, ये आपको डिमांड फंक्शन दिया है, कहता है find the consumer surplus at equilibrium price P equals to 2। अब यहाँ पर आपको जो P है वो 2 दे रखा है और साथ में एक चीज़ और दी है, log 10 की जो वैल्यू है 0.4343, log e to the base 10 equals to 0.4343। ये क्वेश्चन में अगर आएगी तो इसको आपको यूज़ करना है। अब यहाँ पर भी पहला काम आपका वही होगा, P आपको दे रखा है, उस P की हेल्प से आप x not की वैल्यू निकाल लो। तो आपके पास जो फंक्शन है डिमांड फंक्शन वो है 20 इंटू में e raise to power minus x upon में 10। P की जगह आप यहाँ पर 2 पुट करो तो ये आ गया 20 e raise to power minus x upon में 10। इसको हम इधर लाएंगे तो ये आ जाएगा 1 upon 10 equals to e raise to power, ये जो माइनस एक्स अपॉन 10 है इसको पावर किए हुए माइनस है, पावर को आपको प्लस करना होगा, तो क्या करेंगे इसको आप ले लो डिनोमिनेटर में, तो ये आ गया 1 अपॉन में ई एक्स एक्स अपॉन में 10। इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ गया e raise to power x upon 10 equals to में 10। ठीक है, यहाँ तक हमारे पास आ गया। अब यहाँ से आपको जो फंक्शन है वो लॉग फंक्शन यहाँ पर दिया हुआ है, तो इसको अगर आप लॉग फंक्शन में कन्वर्ट करते हैं, यहाँ पर जो एक्सपोनेंशियल फंक्शन है इसको अगर आप उस साइड में ले जाते हैं तो ये लॉग फंक्शन में कन्वर्ट हो जाएगा। इधर रह जाएगा आपके पास x by 10, या आप ये समझ सकते हो कि भाई दोनों तरफ आप लॉग ले लो, ऐसे आपको आसान रहेगा समझना। Taking log on both sides. जो लॉगरिथमिक डिफ्रेंशिएशन हमने किया था उसमें भी हम ऐसे ही करते थे। यहाँ पर आ गया log e raise to power x upon 10, यहाँ पर आ गया log 10। तो log और e जब होते हैं तो ये कैंसिल हो जाते हैं, यहाँ पर रह जाता है केवल x upon 10 equals to में log 10। तो इस स्टेप के बाद अगर आप समझ गए तो इसको आप डायरेक्टली भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत आपको पास यहाँ पर नहीं होगी। अब उसके बाद हमें क्या करना है, हमें इसका यूज़ करना है। अब इसका यूज़ करने के लिए आप क्या करो, यहाँ से x not की वैल्यू निकालो। ठीक है, यहाँ पर हमने जब इसमें पुट करा, हमने x not की वैल्यू निकालनी है तो x को आप x not कर लो। ठीक है, यहाँ पर जहाँ जहाँ x है उसको x not कर लो।
तो एक्स not की वैल्यू आपके पास आ गई 10 log 10। अभी जो log 10 होता है, इस log 10 को अगर हम कॉमन बेस में लिखते हैं तो इसको हम किस तरीके से लिखते हैं, इसको आप इस तरीके से लिखते हैं 10 log 10 to the base e। ठीक है, ये कॉमन लॉगरिथम होता है। अब यहाँ पर आपको इसको यूज़ करना है, log यहाँ पर e है और बेस में 10 है, तो इन दोनों को आपको इंटरचेंज करना है। तो इन दोनों को इंटरचेंज करने के लिए क्या तरीका होता है, अगर ऐसे आपको दे रखा है log b to the base a, तो अगर आप इसको डिनोमिनेटर में ले जाते हैं तो ये दोनों आपके आपस में इंटरचेंज हो जाते हैं। तो इसको आप डिनोमिनेटर में ले जाओगे तो ये बन जाएगा 10 अपॉन में log 10 e। अब इसकी जो वैल्यू है आपके पास कितनी है, 0.4343। ये आपके पास वैल्यू आ गई किसकी, एक्स not की वैल्यू आ गई, यानी ये ऑलमोस्ट किसके बराबर हो जाएगी, यहाँ से अगर आप डेसिमल हटाएंगे तो 1 2 3 4 5 डिवाइडेड बाय 4343, ये हमारे पास एक्स not की वैल्यू आ गई। अब उसके बाद हमें क्या निकालना है, Consumer Surplus. तो Consumer Surplus जैसे पिछले क्वेश्चन में करा था हमने, लिमिट आएगी 0 टू एक्स not. तो एक्स not की जो वैल्यू है वो आपके पास कितनी है, ये इसकी एक्स not की वैल्यू है। ये सारा इतना बड़ा लिखेंगे, इससे बेटर है कि हम इसको बाद में पुट कर लेंगे, अभी इसको एक्स not ही रहने दो। और जो डिमांड फंक्शन हमारे पास वो है 20 e की पावर माइनस एक्स अपॉन में 10 d x minus x naught P naught. इसका आप इंटीग्रेशन करो, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो e की पावर x का इंटीग्रेशन e की पावर x ही आ जाता है, तो ये सेम ही रहेगा। फिर e की पावर जो यहाँ पावर दे रखी है आपको माइनस एक्स अपॉन में 10, इसका जो डेरिवेटिव आएगा उससे यहाँ पर आप डिवाइड कर देंगे, minus x naught P naught. X naught की जगह आपके पास ये वैल्यू आ गई 100000 डिवाइडेड बाय 4343 इंटू में पी not, P not कितना आपके दे रखा है 2। ये जो -1/10 है इसको ऊपर ले जाएंगे तो ये बन जाएगा आपके पास -200, और इसकी जो लिमिट है वो 0 टू एक्स not है। तो e की पावर माइनस एक्स अपॉन में 10, एक्स अपॉन में 10 की जगह आप पुट कर दो यहाँ पर एक्स not upon में 10। ठीक है, ये तो हमने बाहर ले दिया, ख़त्म। माइनस में इसको यहाँ पुट करेंगे तो ये हो जाएगा e की पावर 0, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे डिवाइडेड बाय 4343। अब ये e की पावर जो माइनस एक्स अपॉन में 10 आया, देखो इसकी वैल्यू हमारे पास थी यहाँ पर डिनोमिनेटर में e की पावर माइनस एक्स अपॉन 10, यहाँ से अगर हम वैल्यू निकालते हैं इसकी तो ये कितनी आती है आपके पास 1 अपॉन में 10। तो सीधा आप यहाँ पर 1 अपॉन 10 पुट कर दो, ठीक है, बजाय आप एक्स not की वैल्यू पुट करने के सीधा यहाँ पर 1 अपॉन 10 पुट कर दो।
और ये हो जाएगा 1। और इधर से इन दोनों को सिंप्लीफाई करेंगे तो सिंप्लीफाई करके हमारे पास ये आ रहा है 46.06, 46.06। यहाँ से इसको माइनस किया, ये आ जाएगा 1 माइनस 10 यानी -9, -9 को इससे मल्टीप्लाई करेंगे ये आ जाएगा 1800 अपॉन में 10 माइनस 46.06, 10 से इसको डिवाइड करेंगे तो 180 माइनस 46.06। अब 180 में से आप इसको माइनस करोगे तो आपके पास सरप्लस आ जाएगा 133.94 और ये आपका आंसर आ जाएगा। तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट में कहता है the supply function is P equals to 4 plus x, find the producer surplus if 12 unit of gold are sold. तो आपको जो एक्स नोट है वो आपको दे रखा है कितना 12, और जो यहाँ पर आपको फंक्शन दे रखा है ये हो गया आपके पास, इससे आप पी नोट फंक्शन बना सकते हो 4 प्लस में एक्स not, x not की जगह आप 12 पुट करोगे तो ये आ जाएगा आपके पास 16। तो पी नोट आ गया, एक्स not आ गया। अब क्या चाहिए आपको, प्रोड्यूसर सरप्लस। प्रोड्यूसर सरप्लस का फार्मूला क्या होता है, एक्स not P not में से माइनस करना है integral of 0 to x naught supply function, इसका इंटीग्रेशन करना है। तो एक्स not P not की वैल्यू हमारे पास है ही 12 इंटू में 16 माइनस 0 to 12, supply function आपके पास आ गया 4 प्लस एक्स इंटू में डी एक्स। इसको सॉल्व करेंगे, 16 2 ज़ा 32, 16 प्लस 3 9 माइनस 4 प्लस में x square by 2 4x 0 to 12। अब यहाँ पर लिमिट अप्लाई करोगे आप तो 12 4 ज़ा 48 प्लस में 12 का स्क्वायर हो गया 144, 144 को 2 से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा 72, 8 और 2 10, 11 प्लस 1 12, यानी आंसर आ गया आपके पास 72। तो 72 यहाँ पर क्या आ गया, प्रोड्यूसर सरप्लस आ गया। प्रोड्यूसर को इतना फ़ायदा हो गया, प्रोड्यूसर भी खुश हो गया अपना सामान बेच के, इतना फ़ायदा उसको मिल गया। तो the next question में कहता है demand and the supply function are this and this. ये डिमांड फंक्शन है, ये सप्लाई फंक्शन है। Find consumer surplus and producer surplus at equilibrium price. अब ये इक्विलिब्रियम प्राइस पर क्या होता है कि जो कंज्यूमर डिमांड फंक्शन है और सप्लाई फंक्शन है वो दोनों फंक्शन दोनों बिल्कुल इक्वल हो जाते हैं। मतलब जितनी डिमांड होती है मार्केट में उतनी ही सप्लाई होती है, तो दोनों की वैल्यू बराबर होती है। तो अगर आपको इसने बोलता है कि भाई इस पॉइंट पर आपको निकालना है इक्विलिब्रियम प्राइस, तो इस पर क्या होगा, जो हमारा डिमांड फंक्शन है और सप्लाई फंक्शन है दोनों आपस में इक्वल होंगे। तो डिमांड फंक्शन हमारा 56 माइनस एक्स स्क्वायर, supply function है 8 प्लस में एक्स स्क्वायर अपॉन 3। अब यहाँ से सिंप्लीफाई करके हम यहाँ से x की वैल्यू निकाल लेते हैं, मतलब हम x not की इक्विलिब्रियम प्राइस निकाल को क्वांटिटी निकाल लेते हैं, वो कितनी होगी। तो यहाँ से इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो 3 को, 3 6 18, 3 5 15 और 1 16 माइनस 3 एक्स स्क्वायर 24 प्लस में एक्स स्क्वायर।
इसको इधर लेके जाओ, इसको इधर लेकर आओ, तो 8 माइनस 4 4 हो गया, 16 माइनस 2 कितना हो गया 14। इधर से आ गया आपके पास 4x square. अब 4 से इसको आप कैंसिल करोगे तो कितना आ जाएगा, 4 3 ज़ा 12, 4 6 ज़ा 24। तो x की जो वैल्यू है प्लस माइनस 6 आएगी, लेकिन आपको प्लस 6 लेनी है, माइनस 6 आप नहीं ले सकते हो क्योंकि क्वांटिटी नेगेटिव नहीं होगी। तो यहाँ पर इक्विलिब्रियम प्राइस पर आपका x not कितना आ गया, 6 आ गया। और अगर x not 6 है तो पी not कितना हो जाएगा। अब पी निकालने के लिए आप चाहे डिमांड फंक्शन यूज़ कर लो या सप्लाई फंक्शन यूज़ कर लो, कुछ भी यूज़ कर लो, क्योंकि दोनों बराबर है। दोनों में से कहीं से भी आप पी की वैल्यू निकाल दो। 56 माइनस में 6 का स्क्वायर, तो ये आ गया 20। तो एक्स not की आ गया आपके पास, पी not भी आ गया। अब पूछता है आपसे consumer surplus and producer surplus. तो Consumer Surplus निकालते हैं पहले। Consumer Surplus क्या है, 0 टू एक्स not और सब demand function minus X naught P naught, ये फार्मूला है। तो आपके पास एक्स not की वैल्यू कितनी आएगी, 6। डिमांड फंक्शन आपके पास 56 माइनस एक्स स्क्वायर, इसका कर दो आप integration, minus X naught, X naught आ गया 6, पी not आ गया 20। इसका इंटीग्रेशन करेंगे 56 माइनस एक्स क्यूब अपॉन में 3, लिमिट आ गई 0 to 6 minus 6 2 ज़ा 12। 6 को यहाँ मल्टीप्लाई करोगे इससे, 6 6 ज़ा 36, 6 5 ज़ा 30 और 3 33। यहाँ पर आ जाएगा 216। उस 216 को अगर आप 3 से डिवाइड करोगे तो आ जाएगा 72 और माइनस 120 है, यानी 336 में से इसको आप माइनस करेंगे 291, तो 6 माइनस 2 4, 13 माइनस 9 4 और 2 माइनस 1 1, तो 144 तो आ गया आपके पास Consumer Surplus. अब ये निकाल लेते हैं भाई प्रोड्यूसर सरप्लस कितना है, प्रोड्यूसर कितना खुश हो रहा है ये भी देख लें। कंज्यूमर तो खुश है, प्रोड्यूसर सरप्लस इसका फार्मूला में पहले आपके पास एक्स not P not आता है, minus 0 to X naught supply function, supply function है 8 प्लस में एक्स स्क्वायर अपॉन में 3। तो एक्स not P not की वैल्यू तो 120 है तो 120 ही रहेगी। यहाँ पर आपके पास एक्स not की वैल्यू 6 है, इसका इंटीग्रेशन करो, तो इसका इंटीग्रेशन करेंगे हम यहाँ पर, इंटीग्रेशन आ जाएगा 8x plus में एक्स क्यूब अपॉन में 3 ऑलरेडी यहाँ पर है तो 3 3 ज़ा 9 हो गया, लिमिट आ गई 0 to 6, 8 6 ज़ा 48। फिर यहाँ 216 आ गया, 216 को 9 से डिवाइड करेंगे, 0 करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सारा 0 ही हो जाएगा। 9 से इसको डिवाइड करो, 9 2 ज़ा 18, 9 4 ज़ा 36, 8 + 4 12, 4 2 6 और 1 7, तो 10 - 2 8, और इधर बच गया 11 - 7 4, तो 48 आ गया आपके पास प्रोड्यूसर सरप्लस। तो Consumer Surplus ये आ गया 144, प्रोड्यूसर सरप्लस आ गया 48। तो इस तरीके से आप ये consumer surplus, producer surplus, equilibrium price, इस सब के क्वेश्चन बड़े इजीली हम सॉल्व कर लेंगे। ये एग्जांपल्स के थ्रू आपको समझ तो आ गया होगा कैसे एग्जीक्यूट करना है। अब एक्सरसाइज के लिए मेरे भरोसे बिल्कुल मत रहना और चिंता मत करो, सॉल्यूशन तो मैं दूंगा, लेकिन पहले अपने आप आप ट्राई कर लेना। ट्राई करने के बाद फिर आप मेरे आंसर से मैच करोगे तो आपको पता लग जाएगा कहीं मिस्टेक हो रही है तो आपको पता लगेगा, अगर मिस्टेक नहीं हो रही है तो इसका मतलब है कि आपकी स्टडी बिल्कुल परफेक्ट चल रही है। इसी तरह से चलाए रखना है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.